Hello friends, welcome to my channel. आज हम आलू पालक की रेसिपी लेके आए हैं। देखिए, पालक 300 ग्राम हमने लिया है, इसको धो करके अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इसको बॉयल करने के लिए रख देते हैं। देखिए, हमने पालक को बॉयल करने के लिए रख दिया है। इसे तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे बॉयल कर लेते हैं। पालक जल्दी बॉयल हो जाता है। पालक हमारा बॉयल हो चुका है। अब इसको ठंडे पानी में ट्रांसफ़र कर देते हैं। मिक्सर जार में हमने ऐड कर दिया है। इसका पेस्ट तैयार कर लिए हैं। तीन बड़े साइज़ का हमने आलू को बॉयल कर लिया है। इसका छिलका उतार लिया है। अब इसको बड़े बड़े पीसेस में कट कर लेते हैं। कुछ लहसुन की कली ली हैं, इसको भी हम कूट कर तैयार कर लेते हैं। लहसुन हमारा कूट चुका है। कुछ हमने मसाले लिए हैं, स्क्रीन पे देख सकते हैं। धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, किचन किंग मसाला, दो तेज़पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च, एक बड़े साइज़ के प्याज को हमने बारीक कट कर लिया है। दो टमाटर को भी हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। गैस पे हमने कढ़ाई को रख दिया है। कढ़ाई गरम हो गया है, इसमें सरसों का तेल ऐड कर देते हैं। देखिए, तेल भी हमारा गरम हो चुका है। अब इसमें खड़े मसाले और खड़ा जीरा को ऐड कर देंगे। ये चटकने लगा है। अब इसमें प्याज को ऐड कर देते हैं। प्याज हाफ कुक हो जाए तो इसमें कुटे हुए लहसुन को भी ऐड कर लेंगे। दो से तीन मिनट इसको भी भून लेंगे। प्याज और लहसुन अच्छे से भून चुका है। अब इसमें टमाटर को ऐड कर देते हैं। साथ ही इसमें आधा चम्मच के करीब हम नमक को ऐड कर देंगे, जिससे टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। टमाटर हमारा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें मसाले को ऐड कर देते हैं। थोड़ा पानी भी ऐड कर देंगे, जिससे मसाला जले ना। इसको लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे भुनेंगे। इसी के साथ हमने कसूरी मेथी को भी ऐड कर दिया है। दो मिनट और भून लेते हैं।
देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब पीसे हुए पालक को भी इस मसाले में ऐड करके आठ से दस मिनट इसको भुनेंगे, जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। हमने कवर किया था, इसको हटा लेते हैं। इसको लगातार चलाते हुए भुनेंगे, नहीं तो जलेगा। पालक अच्छे से भून चुका है। अब इसमें उबले हुए आलू को ऐड करके दो से तीन मिनट इसको भी भून लेंगे। गैस पे हमने भगोने में थोड़ा पानी रखा है, पानी गुनगुना हो गया है। अब इसको ग्रेवी के लिए ऐड कर देते हैं। गुनगुना पानी ही मसाले वाले सब्जी में ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको कवर करके पका लेते हैं पाँच से सात मिनट। देखिए ग्रेवी में उबाल आ रहा है। सब्जी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। देखिए गैस के फ्लेम को ऑन कर दिया है। करछी हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें सरसों का तेल ऐड कर दिए हैं। तेल गरम हो गया है। इसमें खड़ा जीरा ऐड करेंगे। कटे हुए लहसुन ऐड करेंगे। गैस के फ्लेम को अब बंद कर देंगे। दो सूखी मिर्च को हमने तोड़ लिया था। काश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच ऐड कर देते हैं। ज़्यादा गरम तेल में नहीं ऐड करेंगे, नहीं तो जल जाएगा। तड़का हमारा तैयार हो चुका है। अब इसको चम्मच से हम सब्जी में ऐड कर देते हैं। देखिए हमारी सब्जी कितनी अच्छी दिख रही है। हमने इसको सर्व कर लिया। आप भी बना करके ट्राई करें।